जैसा कि सब जानते हैं कि सावन का मास प्रारंभ हो चुका है और इस माँ हर कोई भोलेनात को प्रसंद करने के लिए विशेश पूजा अर्चना करता है यो तो भोलेनात सरफ श्रधा के भूखे हैं लेकिन फिर भी सावन मास में शिवजी की पूजा का अलग ही मात्व है यही नहीं इस मास में भोलेनात के भक्त सावन सोमवार का व्रत भी करते हैं माना जाता है कि सावन सोमवार के व्रत रखने से हर दुख से मुक्ती मिलती है और मनवांचित फल की प्राप्ती भी होती है तो दोस्तों अगर आप भी सावन के व्रत रखते हैं तो प्रती एक सोमवार को इस कथा को पढ़कर पूजा नर्चना करे माननेता है कि इस व्रत कथा को जो भी व्यक्ति पढ़ता या सुनता है भोलेनात उसकी मननतों की जोली भर देते हैं इसके इलावा अगर आप व्रत नहीं रख पा रहे तो भी आप इस व्रत कथा को सुन सकते हैं तो आईए सुनते हैं सावन सोंबार की कथा एक साहुकार था जो शिवजी का अनंत भक्त था उसके पास धन धान्य किसी भी चीज की कमी नहीं थी लेकिन उसके कोई पुत्र नहीं था और वो इसी कामना को लेकर रोज शिवजी के मंदर जाकर दीपक जलाता था उसके इस भक्ती भाफ को देखकर एक दिन माता पार्वती ने शिवजी से कहा कि प्रभू ये साहुकार आपका अन्य भक्त है इसको किसी बात का कश्ट है तो आपको उसे आवश्य दूर करना चाहिए शिवजी बोले हे पारवती इस साहुकार के पास पुत्र नहीं है ये इसी से दुखी रहता है माता पारवती कहती है कि हे प्रभु कृपा करके इसे पुत्र का दान दीजिए तब भोले नात ने कहा कि हे पारवती साहुकार के भाग्य में पुत्र का योग नहीं है ऐसे में अगर इसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान भी मिल गया तो वो कीवल बारावर्ष की आयू तक ही जीवत रहेगा ये सुनने के बाद भी माता पारवती ने कहा कि हे प्रभु आपको इस साहुकार को पुत्र का वर्देना ही होगा अन्य था भक्त क्यूं आपकी सेवा पूजा करेंगे माता की बार-बार कहने से भुलेनात ने साहुकार को पुत्र का वर्दान दे दिया लेकिन ये भी कहा कि वो केवल बारा वर्ष तक ही जीवत रहेगा साहुकार ये सारी बाते सुन रहा था इसलिए उसे ना तो खुशी हुई और ना ही दुख मैं पहले की तरह भूलेनात की पूजा अर्चना करता रहा उधर से ठानी गर्ब बती हुई और नम्मे महीने में उसे सुन्दर पुत्र की प्राप्ती हुई परिवार में खूब हर्श उल्लास मनाया गया लेकिन साहुकार पहले की तरह ही रहा और उसने बालक की वारावर्ष की आयू का जिक्र किसी से नहीं किया जब बालक की ग्यारावर्ष की आयू हो गई तो एक दिन साहुकार की से ठानी ने बालक के विभा के लिए कहा तो साहुकार ने कहा कि वो अभी बालक को पढ़ने के लिए काशी जी भेजेगा इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बुलाया और कहा कि इससे काशी पढ़ने के लिए रेजाए और रास्ते में जिस भी स्थान पर रुखना वहां यग्य करते और ब्रामनों को भोजन करवाते हुए आगे बढ़ना वो भी इसे तरह करते हुए जा रहे थे कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवाह था और जिससे उसका विवाह होने वाला था वो एक आँख से काना था तो उसकी पिता ने जब अती सुन्दर साहुकार के बेटे को देखा तो उनके मन में आया कि क्यों ना इसे ही घोडी पर बठा कर शादी के सारी कारे संपन करवा लिये जाए तो उन्होंने मामा से बात की और गहा कि इसके बदले में आपको धेर सारा धन देंगे तो वे भी राजी हो गए इसके बाद साहुकार का बेटा विवाह की बेदी पर बैठा और जब विवाह कारे संपन हो गए तो जाने से पहले उसने राजकुमारी की चुंदरी के पल्ले पर लिखा कि तेरा विवाह तो मेरे साथ हुआ है लेकिन जिस राजकुमार के साथ तुझे भेजेंगे वो एक आख से काना है इसके बाद वो अपने मामा के साथ काशी जी के लिए चला गया उधर जब राजकुमारी ने अपनी चुंदरी पर ये लिखा हुआ पाया तो उसने राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया तो राजा ने भी अपने पुत्री को बारात के साथ विदा नहीं किया बारात वापस लोट कई उधर मामा और भांजे काशी जी पहुँच गए थे एक दिन जब मामा ने यग्य रचा रखा था और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जा कर देखा तो भांजे की प्राण निकल चुके थे वे बहुत परिशान हुआ लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो ब्राहमन चले जाएंगे और यग्य का कारया धूरा रह जाएगा जब यग्य संपन हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया उसी समय शिव पारवती उधर से जा रहे थे तो माता पारवती ने शिव जीव जीव जी से कहा हे प्रभू कौन रो रहा है इतने में ही उन्हें पता लगा कि यह तो भोले नाथ के आशरवाद से जन्मा साहुकार का पुत्र है तब माता पारवती कहती हैं हे स्वामी उसे जीवित कर दे अन्य था इसके माता पिता के रोते-रोते प्राण निकल जाएंगे तब भोलेनात ने कहा कि ये पारवती इसके आयू इतनी ही थी वो भोग चुका है लेकिन माता के बार-बार अग्रह करने पर भोलेनात ने उसे जीवत कर दिया लड़का ओम नमस्षिवाई करते हुए जी उठा और मामा भांजे दोनों ने इश्वर का धन्यवाद किया और अपनी नगरी की और लोते रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ बहुत सारे धन धान्य के साथ विदा किया उधर साहुकार और उनकी पतनी छट पर बैठे थे उन्होंने यही प्रण कर रखा था कि यदि उनका पुत्र सकुशल ना लोटा तो वे छट से कूद कर अपने प्रांट याग दिंगे तब ही लड़के के मामा ने आकर साहुकार के बेटे और बहु के आने का समाचार सुनाया लेकिन वे नहीं माने तब मामा ने शपत पूर्वक कहा और दोनों को विश्वास हो गया और दोनों ने अपने बेटे बहु का स्वागत किया उसी रात साहुकार को स्वपन में शिवजी ने दर्शन दिये और कहा कि तुम्हारे पूजन से मैं प्रसन हुआ इसी प्रकार जो भी वेक्ति इस कथा को पढ़ेगा या सुनेगा उसके समस्त दुख दूर हो जाएंगे और सभी मनोकामनाओं की पूर्ती होगी की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चाथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं धन्यवाद